जे स्री कृष्णा आईए सुनते हैं आज सनीवार के दिन सनीदेव की यह कहानी सिर्फ डराती ही नहीं इन पात से डरते भी हैं सनीदेव जानिये क्या है रार सनीदेव को भी लगता है डर शुर्य पूत्र सनीदेव के बारे में कहा जाता है कि उनका गुसेल स्वभाव और ग्रह दसा किसी को भी बरबाद कर सकती है लेकिन ऐसा हर किसी के साथ नहीं होता है सनीदेव कीवल उनहीं लोगों को परिशान करते है जिनके कर अच्छिर नहीं होते सनीदेव न्याय की देवता है यही वज़य है कि भगवान सीव ने सनीदेव को नौ ग्रहों में न्यायाधीस का काम सौपा है मगर क्या आप जानते हैं कि वह सनीदेव जिनके प्रकोप से सारी दुनिया डरती है वह खुद भी इन पाज से डरती है पौरारी कथा में बताया गया है कि सनी महाराज भगवान सुर्य और उनकी दूसरी पत्नी छाया के पुत्र है बताया जाता है कि एक बार गुसे में सुर्य देव ने अपने ही पुत्र सनी को स्राप देकर उनके घर को जला दिया था इसके बाद सुर्य को मनाने के लिए सनी ने काली तिल से अपने पिता सुर्य की पुजा की तो वह प्रशन हुए इस घटना के बाद से तील से सनी देव और उनके पिता की पुजा होने लगी हनमान जी से डरते हैं सनी देव माना जाता है कि सनी देव पवन पुत्र हनमान जी से भी बहुत डरते हैं इसलिए ऐसा कहा जाता है कि हनमान जी के दर्शन और उनकी भक्ति करने से सनी के सभी दोस शमाप्त हो जाते हैं जो लोग हनमान जी की नियमित रूप से पुजा करते हैं उन पर सनी की ग्रहदसा का खास प्रभाव नहीं पड़ता है क्रिष्ण जी से डरते हैं सनी देव अच्छी अच्छों की अपनी लीला से सबक सिखाने वाले भग्मान श्री क्रिष्ण को सनी देव का इष्ट माना जाता है मान्यता है कि अपने इष्ट का एक दर्शन पाने को सनी देव ने कोकिलान में तपश्या की थी सनी देव के कठोरतब से प्रशन होकर स्री कृष्ण जी ने कोयल के रूप में दर्सन दिये तब सनी देव ने कहा था कि वह अब से कृष्ण जी के भक्तों को परेशान नहीं करेंगे पीपल से भैखाते हैं सनी देव पवरारिक मान्यता के अंसार सनी को पीपल से भी दर लगता है इसलिए सनी वार को पीपल के पेर के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाने से सनी देव प्रशन होते हैं शास्त्रों में बताया गया है कि जो पिपलाद मुनी का नाम जपेगा और पीपल की पूजा करेगा उस पर सनी दसा का अधी प्रभाव नहीं होगा पत्नी से भी डरते हैं सनी दे सनी महाराज अपने पत्नी से भैखाते हैं इसलिए जो तिस में सनी की दसा में सनी पत्नी का नाम मंत्र जपना भी सनी का एक उपाय माना गया है इसकी कथा यह है कि एक समय सनी पत्नी रितु वश्नान करके सनी महाराज के पास आई लेकिन अपने इस्ट देव स्री कृष्न के ध्यान में लिन सनी महाराज ने पत्नी की ओर नहीं देखा था क्रोधी थोकर पत्नी में श्राप दे दिया था सिव से भी डरते हैं सनी देव पिता सुर्य देव के कहने पर सनी देव को बचपन में एक बार सबक सिखाने के लिए सिव जी ने उन पर प्रहार किया था सनी देव इससे बेहोश हो गए तो पिता के बिंती करने पर सिव जी ने वापस उन्हें सही किया तब से मानिता है कि सनी देव सीव जी को अपना गुरु मान कर उनसे डरने लगे हैं